Chemical properties of the alcohols, उसके अंडर है हमारा सी पार्ट। इससे पहले ए और बी पार्ट हमने पिछली क्लास में एक्सप्लेन ऑलरेडी किया हुआ है। तो सी पार्ट में हमारा क्या होगा, reactions involving both the cleavage of alkyl and hydroxyl groups, ठीक है। और अब इन सभी रिएक्शंस में दोनों ही अल्काइल और जो हमारा हाइड्रोक्सिल ग्रुप है दोनों ही यूज होने वाले हैं। तो इसकी सबसे पहली एग्जांपल है एसिडिक डिहाइड्रेशन। इसमें जितनी भी रिएक्शंस आएंगी वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। केमिकल प्रॉपर्टीज हैं ये हमारी अल्कोहल्स की। एसिडिक डिहाइड्रेशन, तो नाम से ही हमें अंडरस्टैंडिंग हो रही है कि डिहाइड्रेशन होनी है, यानी कि वाटर की रिमूवल होगी और साथ में हम कोई एसिड यूज़ करेंगे। So when alcohols are heated with, alcohols are heated with protonic acid, ठीक है, अल्कोहल्स को हीट किया जाता है, heated with protonic acid, then they gives the alkenes plus water. तो हमारी यहाँ पर जर्नल फॉर्म क्या बनेगी रिएक्शन की, मान लीजिए ये हमारी कोई भी जर्नल अल्कोहल है जिसके साथ के हाइड्रोक्सिल ग्रुप जुड़ा हुआ है, अल्कोहलिक ग्रुप। अगर हम इसको किसी भी प्रोटोनिक एसिड की प्रेजेंस में करते हैं हीट, देन यहाँ से OH जाएगा और यहाँ से मान लीजिए यहाँ पर है हाइड्रोजन, यहाँ से हाइड्रोजन जाएगी, ये दोनों यहाँ से हो जाएंगे remove, then it gives us the alkene, यहाँ पर बन जाएगा डबल बॉन्ड, अल्कीन बन जाएगा एंड साथ में रिमूव होगा वाटर, इसीलिए इसका नाम रखा गया है that is dehydration reaction. Okay, this is the very very simple step. So आप इसकी कोई भी एग्जांपल बनाकर भी यहाँ पर लिख सकते हैं, जैसे कि C H three with C H and यहाँ पर जुड़ा है हमारा ओ एच ग्रुप। तो मैंने दोनों ग्रुप्स जो यहाँ से रिमूव होने हैं उनको मैंने यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दिया है। तो आप इन दोनों को यहाँ पर भी लिख सकते हैं सिंपल इसके फॉर्मूले में। तो मैं इसे कर रहा हूँ heat in the presence of a protonic acid, कोई भी हो सकता है, ठीक है। एट द, इसको आपने याद रखना है, एट द टेम्परेचर 443 केल्विन। तो ये हमारी एक प्राइमरी अल्कोहल है, this is the 1 degree alcohol, ठीक है। इसलिए इसके लिए हमें टेम्परेचर यूज करना पड़ेगा यहाँ पर 443 केल्विन, ठीक है। सो दिस गिव्स अस द, यहाँ से हाइड्रोजन जाएगा और यहाँ से OH जाएगा, so this gives us the alkene, propene बन जाएगा और plus water. This is the propanol. तो इसका अगर आप नेम लिखेंगे, this is the propanol and this is the propene.
ठीक है, तो हमने अल्कोहल को अल्कीन में अगर चेंज करना हो तो हम उसकी डिहाइड्रेशन करवा देते हैं। अगर इसी में हम सेकेंडरी और थर्ड डिग्री अल्कोहल्स को यूज़ करें तो उनकी रिएक्शंस जो है वो वन डिग्री से इजी हो जाती है, मतलब उनका ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी यहाँ पर इनसे ज़्यादा रहेगा, ईज ऑफ हाइड्रेशन इनसे ज़्यादा रहेगी। सो फॉर सेकेंडरी अल्कोहल्स तो हमें कंडीशंस जो है यहाँ पर हमें जो इस प्राइमरी अल्कोहल से कुछ चेंज कर सकते हैं, ठीक है, कुछ हम यहाँ पर माइल्ड कंडीशंस को यूज कर सकते हैं, जैसे कि this is the secondary alcohol. Secondary का मतलब क्या होता है कि जिस सी के साथ यहाँ पर हाइड्रोक्सिल ग्रुप जुड़ा है उसके साथ आगे दो सी एटम जुड़े हैं, कार्बन एटम दो जुड़े हैं अल्काइल ग्रुप्स। तो इसकी डिहाइड्रेशन के लिए हम ओनली यूज करते हैं 85% फॉस्फोरिक एसिड। टेम्परेचर भी हम यहाँ पर लो रख सकते हैं, जैसे कि 440 केल्विन। तो यहाँ से OH जाएगा और यहाँ से हाइड्रोजन जाएगा और ये हमारा बन जाएगा एक सिंपल सा अल्कीन प्लस वाटर, ठीक है। और सिमिलरली आप लोग थर्ड डिग्री में भी यूज कर सकते हैं, उसमें यहाँ पर ओनली 20% एसिड होगा। So for the third degree मैं एग्जांपल आपको नहीं बना कर दूंगा, तो आपको यूज करना है 20% phosphoric acid and at the 358 kelvin. बाकी रिएक्शन आपकी सेम टू सेम होगी, ठीक है। So now ease of relative ease of dehydration, तो हमें यहाँ से क्या जानकारी मिलती है कि ईज ऑफ डिहाइड्रेशन क्या है इनकी। ईज ऑफ डिहाइड्रेशन अगर हम देखें तो थर्ड डिग्री सबसे जल्दी हो जाते हैं डिहाइड्रेट, बाद में टू डिग्री, बाद में वन डिग्री, ठीक है। तो ये आपको ऑर्डर याद रखना है। ये क्यों होता है? क्योंकि इनका जब हम मैकेनिज्म एक्सप्लेन करेंगे तो उसमें क्या बनता है, कार्बोकटायन। कार्बोकटायंस में अगर हम स्टेबिलिटी का ऑर्डर देखेंगे तो थर्ड डिग्री सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है, इसीलिए ये ऐसा ऑर्डर फॉलो करते हैं। तो इसका मैकेनिज्म मैं आपको अलग वीडियो में समझाऊंगा, अगर हम इस वीडियो में एक्सप्लेन करते हैं तो ये वीडियो काफ़ी बड़ी हो जाएगी। तो इसका मैकेनिज्म मैं आपको एक अलग वीडियो में उसका हेडिंग रख देंगे, mechanism of acidic dehydration of alcohols, तो वहाँ पर आपको अच्छे से अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने आपको ये बताया था कि इसे याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर हम इसे चेंज कर देंगे तो यहाँ से ईथर्स बन जाएंगे, सो इसलिए इसे याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो इससे आगे देखते हैं कि अगर हम इसे चेंज करते हैं तो क्या बन सकता है।
सो, अगर मैं यहाँ पर रख देता हूँ, इसमें मान लीजिए ये हमारे पास है example C H three C H two O H, एक 1 डिग्री अल्कोहल है। इसमें हम यूज़ करते हैं H positive same to same, but at the 413 kelvin, वहाँ पर था 443 केल्विन, यहाँ पर है 413, यानी कि लो टेम्परेचर कर दिया है। तो ऐसे दो मॉलिक्यूल्स आपस में जुड़कर एक ईथर बना लेंगे, C H three C H two O with C H two C H three, ठीक है। तो साथ में जो भी इसका बाय प्रोडक्ट होगा वो भी होगा। तो हम यहाँ से एक ईथर बना सकते हैं, this is the diethyl ether, ठीक है। तो इसमें आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना है। सो, इस रिएक्शन के लिए हमें एट 413 पर करनी होगी एंड हमें अल्कोहल का अमाउंट यहाँ पर ज़्यादा यूज़ करना होगा। सो एक्सेस ऑफ अल्कोहल, ठीक है। तो अल्कोहल अगर होगी एक्सेस में एंड यहाँ पर लो टेम्परेचर होगा तो क्या बनेंगे, ईथर्स बनेंगे। यहाँ पर अल्कीन्स बिल्कुल नहीं बनेंगे, ईथर्स बनेंगे, ठीक है। सो मेन ये चीज़ बनेगी, साथ में उसका भी लो अमाउंट बन सकता है, तो हमारे ईथर्स फॉर्म हो जाएंगे। ये आपको याद रखनी है। इसका भी मैकेनिज्म हम अलग एक्सप्लेन करेंगे, उसमें आपको अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी कि ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है। तो अभी आपको सिर्फ रिएक्शंस को याद रखना है। अगर हम इसे और ज़्यादा लो कर दें एट 383 केल्विन, ठीक है, देन क्या होता है कि जो हमने इसमें ऐड किया होता है, मान लीजिए एसिड ऐड किया था, वो हमने मान लीजिए यूज़ किया था सल्फ्यूरिक एसिड, तो हमारी अल्कोहल एसिड का सॉल्ट बना लेगी, सॉरी एसिड के साथ ही वो जुड़ जाएगी। सो H two S O four, तो अब यहाँ पर क्या होगा कि अल्कोहल में यहाँ पर ओ एच की जगह पर एच एस ओ फोर जुड़ जाएगा। So at the 383 kelvin, so this gives us the C H three C H two, यहाँ पर ओ एच की जगह यहाँ से जुड़ जाएगा एच एस ओ फोर, ठीक है। So this gives us the ethyl hydrogen sulphate, this is the ethyl hydrogen sulphate, ठीक है। तो ऐसे आपको डिफरेंट कंडीशंस को याद रखना है कि अगर हम लो टेम्परेचर रखते हैं, हाई रखते हैं, तो क्या-क्या यहाँ पर बन सकता है, साथ में वाटर बनेगा। So this is the very very important part, ठीक है। इसके अलावा हम यहाँ पर डिहाइड्रेशन को प्रोसीड करवाने के लिए एल्यूमिनियम ऑक्साइड का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मतलब डिहाइड्रेशन के लिए हम यहाँ पर एल्यूमिना को भी यूज़ कर सकते हैं। उसमें भी आपको यही ध्यान रखना होगा कि अगर हम लो टेम्परेचर रखते हैं तो हमें ईथर्स मिलते हैं, ठीक है। So dehydration by using बाय यूजिंग एलुमिना। तो अगर हम एलुमिना को यूज़ करते हैं तो हमारी डिहाइड्रेशन यहाँ पर कैसे होती है। सो, अगर मैं यहाँ पर लो टेम्परेचर रखता हूँ, मान लीजिए ये हमारी अल्कोहल है, तो जैसे ऊपर हुआ था लो टेम्परेचर पर हमारे ईथर्स बन गए थे, वैसे ही यहाँ पर भी होगा। ये हमारी अल्कोहल है, इथाइल अल्कोहल, तो यहाँ पर हमने इसमें ऐड कर दिया एलुमिना, तो इसको हमने हीट किया अप टू द 513 से लेकर 523 के बीच बीच, ठीक है। तो यहाँ से हमें फिर से ईथर मिल जाएंगे, ठीक है। So this is the ether बन जाएगा। ईथर में क्या होता है, दो अल्काइल ग्रुप ऑक्सीजन के साथ जुड़े होते हैं, ठीक है, और साथ में वाटर बन जाएगा। और अगर हम इसी में ही यहाँ पर टेम्परेचर को इंक्रीज कर दें तो हमें अगेन अल्कीन्स मिल जाएंगे, जैसे कि नॉर्मल डिहाइड्रेशन में होता है। तो डिहाइड्रेशन करवाने के लिए हमें हाई टेम्परेचर ही हमेशा रखना है, चाहे आप कोई भी कैटलिस्ट यूज़ कर लें, आइदर आप एलुमिना और आइदर आप यहाँ पर एसिड यूज़ करें। तो इसकी हो जाएगी डिहाइड्रेशन, यानी कि अल्कीन बन जाएगा। अल्कीन कैसे बनेगा, यहाँ से OH और यहाँ से एक हाइड्रोजन जाएगा और प्लस वाटर बन जाएगा, ठीक है। तो ये थी डिहाइड्रेशन ऑफ द अल्कोहल्स, जिसमें कि हमने क्या रीड किया कि हम आइदर प्रोटोनिक एसिड की प्रेजेंस में या फिर एलुमिना में, प्रोटोनिक एसिड में अगर हम यूज़ करते हैं यहाँ पर प्राइमरी अल्कोहल्स, तो ये ईथर वाली रिएक्शन ओनली प्राइमरी के लिए ही यहाँ पर हमें अच्छी इसकी यील्ड मिलती है, सेकेंडरी टर्शरी के लिए अच्छी ईथर्स की यील्ड हमें बिल्कुल नहीं मिलती। बाकी आपका ईथर्स का एक अलग पार्ट आएगा, उसमें हम इसका मैकेनिज्म अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे कि कैसे ये सभी रिएक्शंस यहाँ पर प्रोसीड होती हैं। So this is the first part, that is the acidic dehydration under the C part, ठीक है। इसका अगला पार्ट होगा ऑक्सीडेशन रिएक्शंस, अल्कोहल की ऑक्सीडेशन करनी है, ठीक है।